अब आपके पास अगर realme eleven Pro है या फिर eleven Pro Plus, तो फिर आज आपके साथ में बीस बहुत ही अमेजिंग और न्यू फीचर शेयर करने वाला हूं, जो पर्सनली मुझे बहुत मस्त लगते हैं, क्योंकि बताने के लिए तो कितने भी बताए जा सकते हैं, लेकिन ये बीस बहुत मस्त है। सबसे पहला फीचर है एज लाइटनिंग का। जब भी आप पे कोई मैसेज या फिर कॉल आता है तो फिर आपका फोन जो है वो साइड से कलर्स में ग्लो करता है। इसको ऑन करने के लिए सिंपल सेटिंग्स में जाना है, फिर वॉलपेपर एंड स्टाइल्स के अंदर नीचे एज लाइटनिंग दिखता है, उसमें जाके कोई भी एक कलर सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर नीचे इनकमिंग कॉल्स के लिए भी एक ऑप्शन मिलता है, इसको भी टिक कर देना है। और हो सकता है मोस्ट ऑफ the cases में इनकमिंग कॉल वाला ऑप्शन नहीं दिखे, तो उसको किस तरीके से लाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। फिलहाल अगले फीचर की तरफ जाते हैं जो कि realme eleven Pro और Pro Plus में नया आया है, वो है आइकन कस्टमाइजेशन का। सिंपल यहीं पे आपको आइकन्स के अंदर चले जाना और फिर अपने हिसाब से कोई भी एक आइकन स्टाइल आप चूज कर सकते हो अपने आइकन्स के लिए। लेकिन जो नया फीचर है वो आपको कस्टम के अंदर देखने मिलता है। यहाँ देख सकते हो अडॉप्ट सिस्टम कलर, सिस्टम के जो वॉलपेपर है उनके कलर्स के हिसाब से ये आपके आइकन्स को अडॉप्ट कर लेता है। ये एक नया फीचर ऐड है। खैर अब हमारा जो नेक्स्ट फीचर है वो अनडाउटेडली सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है, वो है कॉल रिकॉर्डिंग। फोन के अंदर आपको गूगल डायलर मिलता है और इसमें अगर आप कॉल्स रिकॉर्ड करते हो तो सामने वाले को अनाउंसमेंट आ जाती है कि आप कॉल रिकॉर्ड करो, उन्हें पता चल जाता है। लेकिन इसको हटाना चाहते हो तो उसका उपाय मैंने कर दिया है। नीचे कमेंट्स में एक लिंक दिया है डायलर का, आप लोग सिंपल जाके उसको इंस्टॉल कर लो, परमिशंस वगैरह देके उसको सिंपल डिफॉल्ट कर लेना और उसके बाद जब भी आप कॉल्स लगाओ तो आपको रिकॉर्ड का ऑप्शन मिल जाता है और ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। सिंपल टू डॉट्स पे क्लिक करके सेटिंग्स में जाना, फिर कॉल रिकॉर्डिंग के अंदर रिकॉर्ड ऑल कॉल्स का ऑप्शन मिलता है। अब मैंने आपको पहले फीचर में कहा था कि आपको अप्लाई फॉर इनकमिंग कॉल्स हो सकता है नहीं दिखे, तो वो आपको अब दिखने लग जाएगा जब आप लोग मेरे डायलर को इंस्टॉल कर लोगे तो फिर वो आपको ऑप्शन मिल जाएगा। चौथा जो फीचर है इसको आप लोग एंड्रॉइड ट्रिक भी बोल सकते हो। सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ रिसेंट बटन पे अगर आप दो बार जल्दी से टैप करते हो तो फिर आपकी मोस्ट टू रिसेंट ऐप जिसमें आप लोग पहले यूज कर रहे थे वो जल्दी जल्दी स्विच होने लगेंगे और काफी एक मल्टीटास्किंग फास्ट वे में करने के लिए बहुत सही ट्रिक है। अब ये वाला फीचर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मेरे पर्सनल लाइफ में काफी ज्यादा मैं इसको यूज करता हूँ। आप लोग सिंपल सेटिंग्स में जाओ, वहां पे जाके सर्च करो डिजिटल वेलबींग, उसके अंदर जाके आपको यहाँ डैशबोर्ड पे चले जाना और फिर आप लोग किसी भी ऐप में एक टाइमर सेट कर सकते हो कि आपको उस ऐप को कितने टाइम यूज करना है। इंस्टाग्राम ज्यादा यूज करते हो, फेसबुक ज्यादा यूज करते हो, यूट्यूब ज्यादा यूज करते हो, तो उसको आप लिमिट कर सकते हो और मैं भी यूज करता हूँ। अब अगले फीचर से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज नीचे सब्सक्राइब का आपको बटन देखने मिल रहा होगा, आप लोग उसको दबा लो। बहुत सारी मजेदार वीडियोज आने वाली है तो सब्सक्राइब कर लो। अब नेक्स्ट जो फीचर, इसको आप लोग एक सजेशन की तरह भी ले सकते हो। आप लोग सिंपल क्या करो, सेटिंग्स में जाओ और सर्च करो गेट रिकमेंडेशन, उसके अंदर जाके आप लोग को सिंपल इसको ऑफ कर देना है और एक बार जब ऑफ कर दोगे तो फिर आपके यू आई से seventy percent of the ads खत्म हो जाने वाली है, लेकिन thirty percent of the ads फिर भी रहेंगे और जो कि काफी ज्यादा परेशान करने वाली है। पर चिंता मत करो क्योंकि मैंने एक पूरा तरीका बताया हुआ था इस वाले वीडियो में, इसका लिंक मैं आपको नीचे कमेंट्स में दे दूंगा या फिर ऊपर आई बटन में भी देख पा रहे होगे। इस वीडियो को देख लेने के बाद आप जाके देख लेना, मैं रिकमेंड करता हूँ उसको देख लो, फोन का एक्सपीरियंस बहुत मस्त हो जाने वाला है। अब अगला फीचर फिर से एक सजेशन है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए करना। सिंपल सेटिंग्स में जाओ और सर्च करो इनहेंस्ड इंटेलिजेंस सर्विस। आप लोगों को सिंपल इस पे जाके इसको ऑफ कर देना है। अभी हाल में इस पर बहुत ज्यादा पंगा चल रहा है कि ये फीचर आपके प्राइवेट डेटा को कलेक्ट करके चाइना सेंड कर रहा है।
खबर आई कि जो realme है वो यूज़र का डेटा लीक कर रहा है। इंडियन गवर्नमेंट ने एक्शन लिया है और कहा है कि इस पर इन्वेस्टिगेशन होगा।
बहुत सारी चीजें, बट अभी मैं आपको कहूंगा कि इसको ऑफ कर लो, एक सजेशन है। नेक्स्ट फीचर की तरफ बढ़ते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके साथ भी कभी ना कभी होता होगा कि कभी कभी कोई ऐसी नोटिफिकेशन आई जिसको आपने हटा दिया लेकिन वो इंपॉर्टेंट थी और अब आप उसे दोबारा नहीं देख सकते। तो इस चीज़ के लिए जो हमारा अगला फीचर है वो है नोटिफिकेशन हिस्ट्री का। सिंपल सेटिंग्स में जाके नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में जाना, फिर यहाँ मोर के अंदर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है। इसको ऑन कर लोगे तो फिर आगे से जो भी नोटिफिकेशन होगी वो यहाँ पे आपको स्टोर मिल जाएंगी। अब अगला फीचर जो वो न्यू फीचर है, आपको सिंपल सेटिंग्स में चले जाना है, फिर डिस्प्ले ब्राइटनेस के अंदर आपको थोड़ा नीचे में आपको एक एडेप्टिव स्लीप का ऑप्शन देखने मिलता है। ये एक्चुअल फीचर क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। क्या होगा कि जब आप इसको ऑन कर लोगे तो फिर आपके हाथ में जब भी फोन रहने वाला है तो आपके कैमरा को यूज करके वो पता करेगा कि आपका चेहरा सामने है या नहीं। अगर सामने है तो फिर ये ऑटोमेटिकली स्लीप नहीं करेगा, और अगर आपका फोन मान के चलो टेबल पे पड़ा है तो वो ऑटोमेटिकली स्लीप हो जाएगा क्योंकि कोई भी चेहरा कैमरा डिटेक्ट नहीं कर पा रहा, और अगर हाथ में है तो फिर वो ऑटोमेटिकली स्लीप नहीं होगा। अब एक और न्यू फीचर आपको यहीं पर देखने मिलता है bright H D R videos का। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, इसको ऑन कर दोगे तो फिर जब भी कोई एच डी आर वीडियो देखोगे तो उसमें थोड़ी सी ब्राइटनेस और भी ऐड हो जाएगी। अब ये कितना वर्क करेगा वो तो नहीं पता, बट एक नया फीचर था तो शेयर कर दिया। अब अगला सेटिंग्स एक सजेशन है, आपको यहीं पर स्क्रीन कलर मोड का ऑप्शन दिखता है। आप लोग सिंपल इस पे जाके उसको नेचुरल पे कर लो। डिफॉल्ट में आपको विविड देखने मिलेगा जिसमें कि बैटरी भी ज्यादा यूज होती है और आपको कलर्स भी एक्यूरेट नहीं देखने मिलते, तो नॉर्मल पे रख लो, बैटरी भी अच्छी चलेगी और कलर्स भी काफी एक्यूरेट देखने मिलेंगे। अब अगली सेटिंग्स जो फाइव जी यूजर है उनके लिए, सबसे पहले आप लोग मोबाइल नेटवर्क्स में जाके अपने सिम पे क्लिक करके फाइव जी को सिलेक्ट कर लो और वापस आपको बैक आके मोर के ऑप्शन में जाके स्मार्ट फाइव जी को ऑफ कर देना है। इससे क्या होगा कि आपका जो फाइव जी वो थोड़ा सा और स्टेबल होगा। लेकिन जो मेन फीचर जो मैं आपको बता रहा था वो ये नहीं है। तो उसके लिए क्या करना, आप लोग सिंपल सेटिंग्स में आ जाओ और नीचे चले आओ अबाउट डिवाइस के अंदर, थोड़ा नीचे आपको वर्जन्स देखने मिलेगा। सिंपल उसके अंदर जाके बिल्ड नंबर पे छह सात आठ बार क्लिक करो ताकि डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाए। उसके बाद बैक आके एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको डेवलपर ऑप्शन का ऑप्शन मिल जाता है, उसमें चले जाओ और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते जाओगे तो फिर आपको फाइव जी नेटवर्क मोड एक देखने मिलेगा, उस पर क्लिक करके N S A plus S A कर लेना। इससे जो फाइव जी की सिग्नल स्ट्रेंथ है वो और भी ज्यादा बेटर हो जाने वाली है। अब नेक्स्ट फीचर से आप लोग अपने स्टेप्स को काउंट कर सकते हो, आपने कितना किलोमीटर चला वो पता कर सकते हो, वो भी बिना किसी स्मार्ट वॉच के, सिर्फ फोन के मदद से। सिंपल करना क्या रहेगा, आधे स्क्रीन से ऐसे स्वाइप डाउन करना, एक शेल्फ ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको स्टेप ट्रैकर का ऑप्शन दिखता है, इस पर क्लिक करके आप लोग सब चीजें देख सकते हो, कितना स्टेप चले, कितना किलोमीटर हुआ। अब लेकिन इसको ऑन कैसे करना है तो क्या करना, होम स्क्रीन पे सिर्फ पिंच करना और फिर मोर के ऑप्शन पे चले जाना, फिर आपको swipe down on home screen दिखेगा, उस पर जाके आप लोग को शेल्फ को सिलेक्ट कर लेना है। अब अगला फीचर जो कि फिर से एक बार सजेशन है, आप लोग को यहीं पे थोड़ा नीचे ग्लैंस फॉर realme दिखता है, इसको ऑफ कर लो, फालतू के एड्स आपको लॉक स्क्रीन पे दिखेंगे जो अच्छा नहीं लगेगा। अब अगला फीचर फिर से यहीं पे है, आप लोग को नीचे क्लॉक स्टाइल का ऑप्शन देखने मिलता है, सिंपल उस पर जाके आप लोग लॉक स्क्रीन के लिए क्लॉक स्टाइल चूज कर सकते हो, वर्टिकल चाहिए या हॉरिजॉन्टल। अब अगला फीचर जो वो आपके बैटरी के आइकन को इस तरीके से लूप में कन्वर्ट कर देगा। कैसे करना बता रहा हूँ, सिंपल सेटिंग्स में जाना, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में चले जाना, फिर आपको स्टेटस बार पे क्लिक करना है और फिर यहाँ आपको बैटरी स्टाइल देखने मिलता है, उस पर जाके आप लोग लूप सिलेक्ट कर सकते हो और काफी मस्त लगता है लूप वाला। अब नेक्स्ट फीचर जो है वो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। क्योंकि आप लोग को इसमें एक एमोलेड डिस्प्ले मिलती है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और भी अच्छे तरीके से वर्क करता है। सिंपल सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल्स में चले जाओ, फिर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे जाना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे कोई भी अपने मनपसंद के एओडीज चूज कर सकते हो और चाहो तो अपने कस्टम भी बना सकते हो। यहाँ सिंपल कैनवस पे जाके कोई एक फोटो एल्बम से चूज कर लो और सिंपल जनरेट पे क्लिक कर दो, फिर आपके फोटो की एक आउटलाइन बना के कैनवास पे आपका एओडी तैयार कर देगा। चाहो तो इसको बाद में अपने से एडिट भी कर सकते हो। अब हमारे नेक्स्ट फीचर से आप लोग इस फिंगरप्रिंट एनिमेशन स्टाइल को चेंज कर सकते हो। इसको करने के लिए आपको कहीं नहीं जाना, सिंपल यहीं पे आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने मिलता है। इस पे जाके आप लोग कोई भी एनिमेशन चूज कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो फिंगरप्रिंट एनिमेशन का एक साउंड भी आए तो फिर आप क्या करो, सेटिंग्स में सर्च करो हैप्टिक्स एंड टोन्स और फिर उसके अंदर जाके फिंगरप्रिंट एनिमेशन वाले टोन को ऑन कर दो और फिर उसके बाद आपको एनिमेशन का साउंड भी आएगा। अब हमारा जो नेक्स्ट फीचर है ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है और इतना यूजफुल कि मान के चलो यूट्यूब प्रीमियम आपको फ्री में ही मिल रहा है। आपको करना क्या है, सिंपल सेटिंग्स में जाना, फिर स्पेशल फीचर्स के अंदर स्मार्ट स्लाइड बार में स्मार्ट फंक्शन ऑन कर लेना और इसको ऑन करने के बाद आप लोग यूट्यूब पे जब भी कोई वीडियो देखोगे और स्लाइड बार को ऐसे स्लाइड करोगे तो फिर एक बैकग्राउंड स्ट्रीम का ऑप्शन मिलेगा। उस पर क्लिक करते ही आपकी वीडियो बैकग्राउंड में प्ले होने लगेगी और फोन ऑफ भी कर दो फिर भी प्ले हो रही है। और इस वाले फीचर के लिए यूट्यूब आपसे पैसे लेता है। अब हमारा जो नेक्स्ट फीचर है इसकी मदद से आप लोग अपने वॉइस को चेंज कर सकते हो।
बोल रहा हूँ सब्सक्राइब करने के लिए बच्चे की आवाज में और कर देना।
सिंपल आपको ऐप्स के अंदर एक गेम्स का ऐप देखने मिलता है। इसमें आप लोग सिंपल कोई भी अपने गेम को ऐड कर लो और उसको ओपन करने के बाद यहाँ से स्लाइड करोगे, थोड़ा नीचे आओगे तो एक वॉइस चेंजर का ऑप्शन मिलता है। अपने मनपसंद की कोई भी वॉइस आप लोग चेंज कर सकते हो और बहुत मतलब अच्छे तरीके से वर्क करता है। तो यही थे कुछ अमेजिंग फीचर्स। बताने के लिए मैं आपको और भी ज्यादा बता सकता था लेकिन मुझे इतना ही इंटरेस्टिंग लगे। खैर आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कॉमेंट्स बताओ, पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कर देना। मैं मिल जाता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए
बाय बाय। थोड़ी देर के बाद होगा। अभी आपको अगर एड्स हटाने हैं तो इस वाली वीडियो पे आप लोग क्लिक करके देख लो। इसके बीच में मैंने आपको बताया हुआ है किस तरीके से एड्स हटाओगे, पूरा जो प्रोसेस है वो शेयर किया है, टाइम स्टैम्प भी आपको उसमें देखने मिल जाएगा, डायरेक्ट वहां जाके देख सकते हो। और अब बाय बाय।